गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। स्टूडेंट, कैसे चल रही है आपकी नेट और जेआरएफ की प्रिपरेशन? अब मैं कोशिश करके रोजाना कोशिश करती हूँ कि मैं आपके लिए रोज वीडियो अपलोड करूँ, क्योंकि जो ये वीडियो है इन सीरीज को मैं कंप्लीट करा दूंगी आपके 16 जून तक। और कोशिश करना आप सभी लोग कि आप सभी लोग इन वीडियो से अपने नोट्स बनाएं। और जेआरएफ के लिए तो देखो ये मार्केबल है ये सब वीडियो। और जो हमारी मॉडर्न थिंकर्स की सीरीज चल रही है, आज उस सीरीज में मैं नई वीडियो बना, बता रही हूँ आपको। ये है john dewey की। देखिए, John Dewey मॉडर्न थिंकर्स में आते हैं और आप प्रैग्मेटिज्म के बारे में आपने विस्तार से बताया, एक दर्शन शास्त्र की नई परंपरा से हम लोगों को इंट्रोड्यूस कराया था। आपका जन्म 1859 में, आपका जन्म 1859 में हुआ था और आपकी मृत्यु 1952 में हुई थी। तो चलिए स्टूडेंट, आज पढ़ते हैं john dewey को। तो स्टूडेंट, John Dewey अमेरिकी समाजशास्त्री थे John Dewey, और आप दार्शनिक भी रहे हैं और समाज सुधार भी रहे हैं। समाज सुधार और दार्शनिक रहने का रीजन इनकी ही थ्योरी में छुपा है। कहीं ना कहीं प्रैग्मेटिज्म के जो आपने सिद्धांत दिया है वो आपके दर्शन शास्त्र से प्रभावित रहा है। और कहीं ना कहीं अपनी उन्होंने एक किताब जो लिखी थी प्रजातंत्र और शिक्षा, इसमें आपने अपने समाज सुधार संबंधी दृष्टिकोण को उजागर किया था। तो अमेरिकी अग्रणी शिक्षा शास्त्री जो थे John Dewey, आप समाज सुधारक भी रहे हैं और दार्शनिक भी रहे हैं। आपने लगभग एक शताब्दी तक शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे सिद्धांत प्रतिपादित किए थे। आपकी कृतियों में आपकी जो कृति थी, यहाँ पर देखिए मैंने लिखा है डेमोक्रेसी एंड education, यानी प्रजातंत्र और शिक्षा, जो 1916 में प्रकाशित हुई थी, उसमें आपने बाल केंद्रित पढ़ाई पर बल दिया है। देखिए, बाल केंद्रित पढ़ाई पर बल दिया है। उन्होंने बोला है कि जो शिक्षा होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए जो बाल केंद्रित हो, बच्चों पर जो ध्यान आकर्षित कर रही हो। और उन्होंने ऐसे शैक्षिक साधनों के प्रयोग पर बल दिया कि उन्होंने बोला कि शिक्षा, जो हम शिक्षा बच्चों को प्रदान करते हैं, उसका मेथड, उसका समझाने का तरीका जो वो इस तरीके से प्रतिपादित करना चाहिए जो स्टूडेंट सेंट्रिक हो, बाल केंद्रित हो, छात्र केंद्रित हो, जिससे देखिए, और वो सही भी बात है, हम शिक्षा को, education को, बहुत से बच्चे जो कहते हैं वो कहते हैं कि हमें जो अलग-अलग एक्टिविटी होती है वो बहुत प्रभावित करती है, या खुद हम अपने आप को लें, हम सिंपल किताबों से पढ़ें तो हमें थोड़ा पढ़ना बोरिंग लगता है। यदि उन्हीं को हम कुछ उदाहरण के माध्यम से पढ़ेंगे तो वो क्या लगता है, बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो इसी तरीके से John Dewey ने अपनी जो पुस्तक थी डेमोक्रेसी एंड education, प्रजातंत्र और शिक्षा, जो कि आपने 1916 में प्रकाशित की थी, आपने बाल केंद्रित पढ़ाई पर बल दिया था। आपने क्या कहा था? आपने कहा था कि बालकों के अनुभव यानी बच्चों के अनुभव और समस्याओं का जो समाधान होता है, ये पढ़ाई जो होती है ना, ये जो तरीका होता है वो बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। और उन्होंने कहा था कि अनुभवों की विचारपूर्ण निरंतरता को बालक के जीवन में अधिकाधिक नियंत्रण के रूप में देखा जाता है। देखिए, हमें किसी बच्चे को यह चीज समझाना है, किसी बात को बताना है, ठीक है, तो उसमें john dewey ने बोला था कि उसमें क्या होना चाहिए, बच्चों को समझाने का तरीका आना चाहिए, साथ ही साथ उनको इस तरीके से उदाहरण या इस तरीके से उनके सामने विचार रखने चाहिए कि जिससे क्या हो, वो बहुत अत्यधिक प्रभावित हो और वो उसी प्रकार उसका अनुसरण करें। शिक्षा के दर्शन में डीवी ने आज भी सर्वाधिक पढ़ाई जाने वाली ये पुस्तक है। कौन सी? प्रजातंत्र और शिक्षा, डेमोक्रेसी एंड education. ये सबसे ज्यादा शिक्षा के क्षेत्र में आज भी बीएड के जो स्टूडेंट होते हैं और education के जो स्टूडेंट होते हैं, ये पुस्तक उन लोगों के लिए मील का पत्थर है। इसके अतिरिक्त यहाँ देखिए मैंने मेंशन किया है, इसके अतिरिक्त जनता तथा इसकी समस्याएं, स्वतंत्रता और संस्कृति नामक उनकी दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है, जिसमें john dewey ने प्रजातंत्र के परिणामवादी, प्रजातंत्र के परिणाम स्वरूप जो प्रैग्मेटिज्म सिद्धांत की विस्तृत व्याख्या की है। देखिए प्रैग्मेटिज्म क्या है, ये दर्शन शास्त्र से आपने बताया है और इसके बारे में आपने क्या कहा है, ये प्रजातंत्र का विस्तृत परिणाम है। प्रजातंत्र के परिणाम स्वरूप जो आपने प्रैग्मेटिज्म बताया, वो आपने चार्ल्स पियर और विलियम जेम्स के साथ मिलकर उन्होंने एक नया शब्द इंटर कराया था और दर्शन शास्त्र के एक नए संप्रदाय की शुरुआत की थी। और वास्तव में ये प्रैग्मेटिज्म क्या है बच्चों, उन्होंने कहा था प्रैग्मेटिज्म उन व्यवहारों और क्रियाओं का एक दर्शन है जिस पर अपने विचारों को अर्थ प्रदान करते हैं, जिनके ऊपर हम विश्वास करते हैं। ध्यान से समझिए, प्रैग्मेटिज्म, प्रैग्मेटिज्म उन्होंने बोला कि उन व्यवहारों और क्रियाओं, जो हम व्यवहार करते हैं, जो हम क्रियाएं यानी कार्य करते हैं, उनका एक दर्शन है जिन पर हम अपने विचारों को अर्थ प्रदान करने के लिए विश्वास करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमने कोई कार्य किया, ठीक है, जैसे मैं तुम्हें पढ़ा रही हूँ, पढ़ाना एक क्रिया है, आप लोग पढ़ रहे हैं, ये एक क्रिया है। मैं जो आपको ये बातें बता रही हूँ, जो पढ़ा रही हूँ, उनमें जो मैंने आपके सामने अपने विचार रखे, उन विचार के लिए आप मेरे ऊपर विश्वास करते हैं कि मैडम ने ये लेसन समझाया, तो वास्तव में ये दर्शन शास्त्र की एक नई परंपरा का विकास आपने किया था। देखिए यहाँ लिखा भी है, चार्ल्स पियर और विलियम जेम्स के साथ मिलकर उन्होंने प्रैग्मेटिज्म नामक एक नए सर्वथा दर्शन शास्त्र के संप्रदाय की शुरुआत की। और अति सामान्य अर्थ में प्रैग्मेटिज्म उन व्यवहारों और क्रियाओं का एक दर्शन है जिन पर हम अपने विचारों को अर्थ प्रदान करने के लिए विश्वास करते हैं। आपके प्रत्येक विचार किसी क्रिया का संकेत देता है। प्रत्येक जो विचार होता है वो किसी ना किसी क्रिया यानी कार्य का संकेत देता है, तो, तो उसके परिणाम उसके विचार के अर्थ और प्रामाणिकता का परीक्षण है। डीवी ने अपने अन्य दर्शन के बारे में अनुभव और व्यवहार इन दोनों पर सबसे ज्यादा बल दिया। यहाँ आपने लिखा है दर्शन के बारे में जो सबसे अधिक अखरी वह है कि अन्य दर्शनों में व्यवहार और अनुभव के संबंध का अभाव देखा जाता है। ठीक है, अन्य दर्शन इस विशिष्ट अर्थ में अव्यवहारिक है कि डेवी का दर्शन करणवाद पर जोर देता है, अर्थात एक विचार किसी समस्या के समाधान का एक साधन है, इस साधन का प्रयोग किया जाना चाहिए। देखिए डेवी क्या कहते हैं, वो कहते हैं जो अन्य दर्शनों में व्यवहार और अनुभव के संबंध होते हैं, व्यवहार और अनुभव, हमारे एक्सपीरियंसेस और हमारे बिहेवियर, उनके बीच संबंधों का अभाव देखा जाता है, जबकि उनके प्रैग्मेटिज्म में ऐसा नहीं है। वो अन्य दर्शनों की बात कर रहे हैं। और इसी तरह उन्होंने क्या कहा था, करणवाद, इंस्ट्रूमेंटलिज्म की बात आपने की थी। आपने कहा था किसी समस्या के समाधान का एक साधन है कि इसका प्रयोग किया जाना चाहिए, ऐसा विचार। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, john dewey ने प्रैग्मेटिज्म के बारे में दर्शन शास्त्र की शुरुआत की थी। साथ ही साथ आपने भावना के विषय में कहा था कि भावना सामाजिक संगठन की उपज होती है, प्रत्येक भावना सामाजिक संगठन की उपज होती है, उन्हें प्राणीशास्त्रीय या मनोवैज्ञानिक शक्तियों के अर्थ में नहीं समझा जा सकता। देखिए भावना, उन्होंने बोला था कि प्रत्येक भावना सामाजिक संगठन की उपज होती है। मैंने आपको बताया था कि जेआरएफ में कॉन्सेप्चुअल पूछा जाता है और वो मैटर कहाँ से आता है वो ही मैं तलाश कर आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। john dewey कहते हैं कि जो हमारी भावनाएं होती है, प्रत्येक भावना सामाजिक संगठन की उपज है, उन्हें प्राणीशास्त्रीय मनोवैज्ञानिक शक्तियों के आधार पर नहीं समझा जा सकता। और साथ ही साथ john dewey ने दुर्खीम के निकटाभिगमन निषेध की अवधारणा का समर्थन किया है, उसको सही माना है। यहाँ देखिए मैंने लिखा भी है, john dewey ने दुर्खीम की निकटाभिगमन निषेध अवधारणा का समर्थन किया है।
साथ ही साथ डीवी ने कानून के समाजशास्त्र में भी योगदान दिया है। जो आपने अपनी किताब लिखी थी ना, लॉ फॉर जुरल में आपने संविदात्मक संबंधों का समाजशास्त्रीय विश्लेषण किया है। john dewey कानून के समाजशास्त्र के क्षेत्र में आपने अपना अथाह योगदान दिया है। कानून के समाजशास्त्र के विषय में कानून का समाजशास्त्र और उसकी विधियां, उसमें संबंध, इसको आपने अपनी पुस्तक लॉ फॉर जुरेल में विस्तार से बताया है। और साथ ही साथ उन्होंने जो कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप होती है, कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशन होते हैं, संविदात्मक संबंधों का समाजशास्त्रीय विश्लेषण किया है। उन्होंने बताया कि कानूनी संविदात्मक संबंधों का जन्म मूलतः पारिवारिक संबंधों और कर्तव्यों से ही हुआ है और धीरे धीरे वे व्यक्तिवादी रूप में बदल गए। ये स्टेटमेंट थोड़ी आपको समझ नहीं आई होगी, मैं उदाहरण देके आपको समझाती हूँ। उन्होंने बताया है कानूनी संविदात्मक संबंधों का जन्म, देखिए परिवार में जब भाइयों के बीच प्रॉपर्टी के बंटवारे को लेकर विवाद उत्पन्न होता है, ठीक है, ध्यान से समझिए, ठीक है, तो प्रॉपर्टी को लेकर, पिता की प्रॉपर्टी को लेकर जब आपस में दो भाई या अन्य भाइयों के बीच आपसी मनमुटाव होता है तो वो किसकी शरण में जाते हैं? कानून या न्यायालय की शरण में जाते हैं। तो वो क्या कहते हैं, जो पारिवारिक संबंधों और कर्तव्य होते हैं उनसे कानूनी संविदात्मक संबंधों का जन्म होता है और जो धीरे धीरे व्यक्तिवादी यानी मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरी प्रॉपर्टी, इसमें बदल जाता है। फिर से इस स्टेटमेंट को समझाती हूँ। john dewey कहते हैं, john dewey कानूनी संविदात्मक संबंधों यानी लीगल कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप की बात करते हैं। ध्यान से समझिए, लीगल यानी कानूनी, contractual, contractual relation, legal contractual relationship. वो कहते हैं ये कैसे बनते हैं? ये पारिवारिक संबंधों और कर्तव्यों से ही इनका जन्म हुआ है। जब आपसी झगड़े, मनमुटाव घर की दहलीज से बाहर निकल के कानून की चौखट तक आते हैं तो वो कहीं ना कहीं, जब देखिए, जब आपसी भाइयों में बंटवारे को लेकर आता है वो कानून की शरण में जाते हैं। कानून क्या करता है, जो उन्हें उचित न्याय लगता है आपस में भाइयों का संपत्ति का बंटवारा कर देते हैं। तो उनके बीच जो संबंध हो जाते हैं भाइयों के बीच, वो क्या होता है, लीगल कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप, कानूनी संविदात्मक संबंधों का उनके बीच जन्म हो जाता है। आपकी प्रमुख कृतियां, जैसे कि मैंने बताया, सबसे ज्यादा very very important democracy and education, जो कि आपने 1916 में लिखी थी और आज education की फील्ड में, बीएड में ये किताब पढ़ाई जाती है। कहीं ना कहीं बाल केंद्रित पढ़ाई पर, इस पर पठन पाठन पर जोर दिया गया है। कौन सी? Democracy and education. फिर रिकंस्ट्रक्शन इन फिलोसफी 1920 में, ह्यूमन नेचर एंड कंडक्ट 1922 में, the public and its problem 1927 में, द क्वेस्ट फॉर सर्टेनिटी उन्नीस सौ उनतीस में, logic the theory of inquiry उन्नीस सौ अड़तीस में एंड फ्रीडम एंड कल्चर नाइनटीन थर्टी नाइन में विलियम डिल्थे के साथ मिलकर आपने इस किताब को लिखा था। तो बच्चों ये हैं john dewey. आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, जिससे मुझे आगे वीडियो बनाने के लिए आप और अधिक प्रेरणा मिले। ओके बच्चों, थैंक यू सो मच।